Hello everyone, welcome to my YouTube channel Educo Classes. My name is Manish और आप देख रहे हैं Educo Classes को। दोस्तों आज हम बात करेंगे SOURCE OF INDIAN CONSTITUTION के बारे में। जी हाँ, ये बिहार 7th phase शिक्षक भर्ती 2023 आगामी जो एग्जाम्स होने वाली है उससे रिलेटेड ये वीडियो है जो काफ़ी इंपॉर्टेंट होगी आप सभी के लिए, क्योंकि आगामी जो शिक्षक भर्ती परीक्षा जो हो रही है इन सारे सेक्शन से क्वेश्चन पूछे जाने की संभावना है 100%। तो मैं यहाँ पर आप सभी को उन सारे क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करवाऊंगा जो एकदम 100% आपके आने के चांसेस है। तो इस वीडियो को अंत तक देखें ताकि आपकी प्रिपरेशन में ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल साबित हो। बिना डिले के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो पसंद आए तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर ज़रूर करें, क्योंकि ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टू द पॉइंट आपके लिए इसमें मैंने लाया है दोस्तों। तो इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों हम जानते हैं कि इंडियन CONSTITUTION बनाई गई थी नाइन छब्बीस जनवरी 1949 को, ठीक है, सॉरी दोस्तों 26 नवंबर 1949 को हमारा CONSTITUTION बनकर रेडी हो गया था। और जब इसकी इम्प्लीमेंटेशन की बात आती है तो 26 जनवरी 1950 को इम्प्लीमेंट हो गया था, इन्फोर्स हो गई थी। तो CONSTITUTION में जो लॉ थे उन सारे लॉ में 75% जो लॉ थे वो 1935 act, okay, government of India 1935 act जो है वहाँ से ली गई थी, और जो बचे 25% डिफरेंट डिफरेंट कंट्रियों से ली गई। तो क्या हमारा CONSTITUTION क्या स्लेवरी CONSTITUTION है, डायरेक्ट कट कॉपी पेस्ट किया हुआ CONSTITUTION है? तो नहीं दोस्तों, हमारा CONSTITUTION जो है directly cut cut copy paste किया हुआ CONSTITUTION नहीं है। हम जो CONSTITUTION कॉपी जो किए उसमें मॉडिफिकेशन करके अपने देश के अकॉर्डिंग उस CONSTITUTION, CONSTITUTION को इम्प्लीमेंट किया है। तो यहाँ पर हम लोगों ने देखा है कि हमने कॉपी किया क्योंकि अच्छी चीज़ें थे दूसरे देश में, और उस देश को हम लोग कॉपी किया CONSTITUTION को, और उस CONSTITUTION को कॉपी करने के बाद हम अपने देश के अनुसार मॉडिफाई करके इसको इम्प्लीमेंट किया। तो देखते हैं क्या क्या है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे दोस्तों कि CONSTITUTION जो यूएसए है, यूएसए के CONSTITUTION से हम लोगों ने क्या लिखा लिया। तो पहला है फंडामेंटल राइट्स। दोस्तों आपको मालूम होना चाहिए कि हमारे 6 फंडामेंटल राइट्स हैं। कितने फंडामेंटल राइट्स हैं? 6 फंडामेंटल राइट्स हैं। इस 6 फंडामेंटल राइट्स को बेसिक मतलब कहा जा सकते हैं, कह सकते हैं कि फंडामेंटल राइट्स के बिना जिस अधूरा है CONSTITUTION। तो CONSTITUTION को, CONSTITUTION में फंडामेंटल राइट्स को मैग्ना कार्टा कहा जाता है दोस्तों, और अमेरिका में फंडामेंटल राइट्स को बिल ऑफ राइट्स भी कहा जाता है। आर्टिकल 12 से 35 में मेंशन है या पार्ट 3 में मेंशन है, ठीक है।
जो अब दूसरी हम बात करें अमेरिका से प्रिएम्बल लिया गया है। प्रिएम्बल का जो कंसेप्ट, जो वर्ड है ना, वो लिया गया है, कंसेप्ट लिया गया है, लेकिन जो उसके अंदर का जो वर्ड है, है ना, जो डिस्क्रिप्शन है अंदर का, वो आपका अमेरिका से नहीं लिया गया है। That is the taken from objective resolution Jawahar by Jawaharlal Nehru 13 December 1946। दोस्तों ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन जवाहरलाल नेहरू के द्वारा 13 दिसंबर 1946 में आ, बताया गया, उससे लिया गया। दूसरी बात करते हैं दोस्तों, प्रेसिडेंशियल कंसेप्ट। प्रेसिडेंशियल कंसेप्ट होता है, एक होता है आपका पार्लियामेंट्री कंसेप्ट। तो प्रेसिडेंशियल जो कंसेप्ट है, इसमें क्या होता है कि अमेरिका से ऑफिस ऑफ प्रेसिडेंट, प्रेसिडेंट का एक ऑफिस होगा, आ, तो वो चीज़ें ली गई है, है ना। लेकिन जो इलेक्शन होगा प्रेसिडेंट का, वो अमेरिका से नहीं लिया गया, ध्यान रखेंगे। दूसरी बात हम करेंगे जुडिशियल रिव्यू, जो हम थर्टी टू, आर्टिकल थर्टी टू में मेंशन है जुडिशियल रिव्यू, तो जुडिशियल रिव्यू का कंसेप्ट अमेरिका से लिया गया है। कंसेप्ट ऑफ इम्पीचमेंट, इम्पीचमेंट जो होता है, जो महाभियोग बोलते हैं, है ना, जो प्रेसिडेंट पर लगता है, है ना, जैसे चाहे हम जजेस पर लगते हैं, तो ये सभी इम्पीचमेंट जो है वो आपका प्रोसेस जो है आपका लिया गया है यूएसए से। नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल फीचर, ये Constitution में मेंशन नहीं है। पीआईएल यानी पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन, ये Constitution में मेंशन नहीं है, लेकिन जो अमेरिका में अमेरिकन केस है पीआईएल, वहाँ से ये लिया गया है कंसेप्ट, ठीक है ना। चलिए आगे देखते हैं दोस्तों। दोस्तों अब हम बात करेंगे Constitution ऑफ यूएसएसआर, जो अभी रशिया कहा जाता है, वहाँ से क्या लिया गया है। फंडामेंटल ड्यूटीज ली गई है, 51 ए में मेंशन है ये, और फोर्थ ए में, पार्ट फोर्थ ए में ये मेंशन है। दोस्तों पहले फंडामेंटल ड्यूटीज कितने थे, 10 थे, बाद में एक इंसर्टेड की गई। जो 42 अमेंडमेंट एक्ट 1976 था, जो इंदिरा गांधी के द्वारा स्वर्ण सिंह कमेटी के कहने पर इंसर्टेड की गई है। दूसरी हम बात करते हैं कि यूएसएसआर से क्या ली गई है, non constitutional feature, planned economy जो है, जो प्लान्ड इकोनॉमी हम बात करते हैं, जनरली कुछ दिन पहले हमारा जो देश है कुछ सोशलिज्म के तरफ, है ना, सोशल एक्टिविटी की तरफ मूव हुआ था, डाइवर्ट हुआ था। तो जो फाइव इयर्स प्लान है ना दोस्तों, वो आपका यूएसएसआर से ली गई है। Justice, social justice, economic justice, political justice, इसका जो फीचर है, जो प्रियम्बल में मेंशन है, ये भी आपका यूएसएसआर से ली गई है। I hope you are you understood better way. तो नेक्स्ट हम बात करते हैं दोस्तों कि आयरलैंड से क्या लिया गया है। आयरलैंड से DPSP, directive principle of state policy ली गई है, आर्टिकल 31 से लेके, सॉरी यहाँ पर मिस्टेक है, यहाँ सुधार लेंगे आप, आर्टिकल 36 टू 51 में मेंशन है, पार्ट 4 में ये मेंशन है आपको आयरलैंड से। और लेकिन ये जो डीपीएसपी जो आपको हम बात करें डीपीएसपी, ये आयरलैंड से तो हम लोग लिए हैं, लेकिन आयरलैंड ने भी कहीं से लिया, तो स्पेन से लिया है, ठीक है, कहाँ से लिया है, स्पेन से।
इलेक्शन ऑफ प्रेसिडेंट, प्रेसिडेंट का जो इलेक्शन होता है उसका प्रोसीजर, प्रोसेस सारा कुछ कहाँ से लिया गया है आपका? ये आपका लिया गया है आयरलैंड से। राज्यसभा में जो मेंबर्स नॉमिनेटेड होते हैं वो जैसे कि ट्वेल्व मेंबर्स नॉमिनेटेड होते हैं प्रेसिडेंट के द्वारा, वो कहाँ से ली गई है? तो आपका लिया गया है आयरलैंड से। चलिए आगे देखते हैं, ठीक है दोस्तों। आगे हम बात करेंगे ब्रिटिश Constitution. ब्रिटिश Constitution तो हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि ब्रिटिश ने 200 साल तक हम पे जब कोलोनाइज करते, शासन करते, तो हम लोग काफ़ी उनके, उनसे क्या होते हैं, वाकिफ़ होते हैं, उनकी अफेक्ट हमारे ऊपर होती है। तो इसलिए हम कह सकते हैं कि ब्रिटिश Constitution हमारे Constitution पर ज़्यादा अफेक्ट डाली है। सबसे पहले रीट, रीट जुरिस्डिक्शंस जो है आर्टिकल 32 में जो मेंशन है वो आपको यहाँ से ली गई है। आपको बताते चले दोस्तों कि सुप्रीम कोर्ट जो है वहाँ पर फाइव रिट्स जारी करती है और हाई कोर्ट जो है सिक्स रिट्स जारी करती है। पार्लिया आगे हम बात करें दोस्तों तो जो पार्लियामेंट फॉर्म है तो वो पार्लियामेंट जो है वो आपका कंसेप्ट ब्रिटिश से लिया गया है। पार्लियामेंट को ब्रिटिश में पार्लिया वेस्टमिंस्टर भी कहते हैं, ठीक है, और इंडिया में सांसद कहते हैं, हिंदी हो या इंग्लिश, इंडिया में सांसद कहते हैं। जापान में पार्लियामेंट को डाइट कहते हैं और अमेरिका में पार्लियामेंट को कांग्रेस कहते हैं। क्लियर है? चलिए आगे देखते हैं। जो स्पीकर होते हैं ना लोकसभा का, जो अभी ओम बिरला है, तो वो आपका जो कंसेप्ट है office of speaker of Lok Sabha, ये भी आपका ब्रिटिश Constitution से ली गई है। बात आगे करते हैं parliamentary form of the government. इसमें क्या होता है, two form of the government होता है। एक नॉमिनल हेड होता है दोस्तों, जैसे कि आप इसको ऐसे समझते हैं कि एक हेड है, ये हेड है, तो हेड का दो पार्ट में बात कर, डिवाइड कर दे। एक नॉमिनल, नाम मात्र का, नॉमिनल जो हेड होते हैं जिसको हम नाम मात्र का बोल रहे हैं, ठीक है, नॉमिनल हेड। और एक जो होते हैं दोस्तों, एक मतलब जिसको हम आपको प्राइम हेड या रियल हेड कह सकते हैं, रियल हेड कह सकते हैं, ठीक है। तो नॉमिनल हेड का जो हेड होते हैं प्रेसिडेंट होते हैं नाम मात्र का, और जो रियल हेड होते हैं वो प्राइम मिनिस्टर के हाथ में होता है, ठीक है। तो हमारा जो गवर्नमेंट है वो बाइकैमरल है, बाइकैमरल है, यानी लोकसभा और राज्यसभा हाउस होता है। कंप्लीट पार्लियामेंट्री जो फॉर्म है वो आपका ब्रिटिश से लिया गया है। और रूल ऑफ लॉ, जो रूल ऑफ लॉ है ना, ए वी डी के ने दिया था ये कंसेप्ट। तो ए वी, ये रूल ऑफ लॉ क्या है कि nobody discriminate based on their Caste, religions, birth place, all are equals, okay, before the law. तो हम कह सकते हैं कि रूल ऑफ लॉ आपका ब्रिटिश का देन है और ए वी डिके ने ये कंसेप्ट दिया था। चलिए आगे देखते हैं। दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आ रहा हो तो ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ लाइक शेयर ज़रूर कर दें। Constitution ऑफ कनाडा जो है आपका, ये आपका क्या क्या यहाँ से लिया गया है, जैसे कि ऑफिस ऑफ गवर्नर, गवर्नर का एक ऑफिस होगा, ये आपका residuary of residuary of power भी, और parliamentary privilege of MP MLA. MP और एमएलए को क्या क्या फैसिलिटी दी जाती है, क्या क्या पावर, क्या क्या प्रिविलेज, इन सारी चीज़ों को जो हमारा Constitution ऑफ कनाडा से लिया गया। चलिए आगे देखते हैं। ऑस्ट्रेलिया से क्या क्या लिया गया है, तो कंकरेंट लिस्ट। दोस्तों आपको पता होना चाहिए कि तीन तरीके का लिस्ट होता है। एक सेंट्रल लिस्ट होता है जिसको हम लोग यूनियन लिस्ट कहते हैं। क्या कहते हैं? Union list. यूनियन लिस्ट पर सेंटर लॉ बनाती है। एक स्टेट लिस्ट होता है, पहला यूनियन लिस्ट, स्टेट लिस्ट, और एक होता है कंकरेंट लिस्ट। कंकरेंट लिस्ट तो इस यूनियन लिस्ट पर सेंट्रल बनाती है, स्टेट लिस्ट पर स्टेट वाला बनाता है। इन दोनों में जो नहीं होता वो कंकरेंट लिस्ट का होता है। जैसे कि शिक्षा कंकरेंट लिस्ट का पार्ट है। ज्वाइंट सिटिंग, जब दोनों सदन लोकसभा राज्यसभा जब फंस जाते हैं किसी इशू पर, किसी मुद्दे पर, है ना, बहस हो जाती है, तो आ, तो उन्हें एक ज्वाइंट सिटिंग कॉल किया जाता है प्रेसिडेंट के द्वारा। ये 108 में मेंशन है, ठीक है। और कंकरेंट लिस्ट जो है सेवन शेड्यूल में मेंशन है। तो ज्वाइंट सिटिंग एक हॉल में बुलाकर समस्या को समाधान किया जाता है लोकसभा और, और राज्यसभा के मेंबर्स को। Freedom of trade and commerce जो है आपका 301 आर्टिकल्स में मेंशन है, ये आपका ऑस्ट्रेलियन Constitution से लिया गया है। क्लियर हो रही है ना बातें? कम समय में हम आपको अच्छी अच्छी चीज़ें प्रोवाइड करने की कोशिश करेंगे ताकि आपका तैयारी और अच्छे से हो, ठीक है। जर्मनी के Constitution से क्या लिया गया है इसको देखते हैं। Suspension of fundamental rights in emergency. दोस्तों जो इमरजेंसी के टाइम में जो हमारा फंडामेंटल राइट्स जो है ना वो सस्पेंड कर दिया जाता है। एक्चुअली हिटलर जो थे ना जर्मनी के थे, तो उन्होंने फंडामेंटल जो राइट्स थे उसको ख़त्म कर दिए थे। तो इस तरीके से डायरेक्ट हम लोग कॉपी कट कॉपी पेस्ट नहीं किया, कंसेप्ट लिया है, बहुत सारे मॉडिफिकेशन करके हम लोगों ने एक अच्छे तरीके से इसमें इम्प्लीमेंट किया है। लेकिन जो दोस्तों इमरजेंसी जो वर्ड है ना, इमरजेंसी, इमरजेंसी लागू होगा, ये लिया गया government of Indian act 1935 से। नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल फीचर जो है state funding of election, election में कितना फंड आएगा, कितना फंडिंग खर्च होगी, ये सभी चीज़ें आपका एक कॉन्स्टिट्यूशनल में मेंशन नहीं है, फिर भी ये कंसेप्ट जर्मनी से लिया गया। चलिए आगे देखते हैं। दोस्तों साउथ अफ्रीका से लिया गया amendment to the constitution. Constitution में अमेंडमेंट करना आर्टिकल 368 के तहत है और ये पूरा प्रोसेस जो है अमेंडमेंट का वो आपका साउथ अफ्रीका से लिया गया है। राज्यसभा का जो मेंबर्स के इलेक्शंस होते हैं, election of election of member of Rajya Sabha, ये भी आपका साउथ अफ्रीका से लिया गया।
अब न्यूजीलैंड से जो है right of voting, voting right of women जो है, वुमेन्स की जो वोटिंग राइट्स है उसका कंसेप्ट लिया गया है न्यूजीलैंड से। दोस्तों बहुत सारे ऐसे कंट्री थे, देश थे जो आज़ादी होने के बहुत साल बाद, पचासों साल बाद उन्हें वुमेन्स को राइट्स दिया गया वोट के लिए। लेकिन जो हमारा देश था आज़ाद हुआ तुरंत हमें सबको वोटिंग राइट्स, चाहे वुमेन हो चाहे मेल हो, सबको वोटिंग राइट्स मिला। फ्रेंच Constitution से idea of liberty, equality, fraternity जैसे वर्ड्स को, जिसको ट्रिनिटी भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है दोस्तों? ट्रिनिटी। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। दोस्तों अब यहाँ पर हम बात करते हैं Constitution ऑफ जापान। तो जापान से हम प्रोसीजर इस्टेब्लिश्ड बाय लॉ, जो लॉ का जो प्रोसीजर है, है ना, कैसे स्टेप बाय स्टेप हम फॉलो करते हैं इस्टेब्लिश करने के लिए, उस सारा प्रोसेस जापान से लिया गया। लेकिन बाद भी क्या है ना दोस्तों कि जो लॉ है उसको तो इस्टेब्लिश सेटअप किया जाता है, फॉलो किया जाता है स्टेप बाय स्टेप, लेकिन due due process of law क्या होता है? ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ ऐसे लिया गया अमेरिका से, है ना, प्रोसीजर इस्टेब्लिश्ड बाय लॉ जो है आपका लिया गया जापान से। दोनों में अंतर समझते हैं दोस्तों। मान लेते हैं कि कोई इंसान है, ठीक है, ये इंसान है, इसको मान लेते हैं कुछ खाने का मन किया तो ये मार्केट में निकल जाता है। मार्केट में दो आदमी को लड़ते हुए देखता है, लड़ते हुए देखता है तो एक आदमी क्या किया, दूसरे इंसान को मार दिया। तो ये क्या किया, ये भागे भागे पुलिस स्टेशन जाता है और पुलिस स्टेशन जाने के बाद उसके एफ आई आर कर देता है। लेकिन जो ये इंसान था जो मर्डर किया, उसको ये नहीं पता, वो देखता है चारों तरफ कोई नहीं था, कोई इसको लगा कोई देखा नहीं, और आराम से पार्टी वार्टी करता है, मस्ती वस्ती करता है। जहाँ मस्ती कर रहा होता है, जो कंप्लेन किया, कंप्लेन किया जिस पुलिस स्टेशन में, उस वो पुलिस थाना वाला एफ आई आर के साथ वहाँ पर पहुँच जाता है। तो वो पूछता है मुझे आप दिखाओ, why we arrest me, arresting me. तो बोलता है कि आप, आ, आपको अरेस्ट इसलिए किया जाता है क्योंकि आपने मर्डर किया। तो इसका एविडेंस दिखाओ, तो एविडेंस दिखाता है। तो ये हो गया due to process of law. Actually ये आया क्या, पहले हमारे इंडिया में प्रोसीजर इस्टेब्लिश्ड बाय लॉ ही था। मेनका गांधी एक केस था जिसमें क्या था कि मेनका गांधी को बाहर जाने से रोका जा रहा था, तो इसलिए उन्हें जब स्टेशन पर जाते हैं, सॉरी एयरपोर्ट पर, तो उन्हें बाहर जाने से रोकने के लिए पासपोर्ट उनका जब्त कर लिया जाता है, है ना। तो मेनका गांधी पूछती है कि क्यों आखिर मेरा पासपोर्ट लिया गया, तो बोला जाता है कि मुझे आदेश मिला है और मुझे, मैं ये नहीं बता सकता क्यों लिया जा रहा है, लेकिन मुझे आदेश मिला है कि आपके पासपोर्ट को जब्त कर लिया जाए। मेनका गांधी जाती है कोर्ट में और जाके क्या कर देती है, केस फाइल करती है। तो उसके बाद सुनवाई होती है तो पता चलता है कि ये जो प्रोसीजर इस्टेब्लिश्ड बाय जो लॉ है वो फॉल्ट है, मतलब इसमें कुछ कमियां हैं। अगर आप किसी को परेशान करते हो, पकड़ते हो, तो आपको बताना होता है कि आपको पकड़ा क्यों गया। तो अगर आप नहीं बताते हैं तो ये आपका प्रोसीजर इस्टेब्लिश्ड बाय लॉ, लेकिन बताया ना है evidence due process of law कहलाएगा।
आई होप ये क्लियर हो गया होगा। तो ये ये था आपका दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट सेशन जो मैंने आज करवाया। नेक्स्ट सेशन के साथ फिर मिलते हैं, तब तक अपना ख्याल रखेंगे। Keep learning, keep practicing, have a good night, bye bye, take care दोस्तों।